मद्यप्रदेश की सहडोल जिले के अंतिम छोर पर 36 गड़ की सीमा पर एक ऐसा गाउं है जो मानव और भालू जैसे खतरनाक जंगली प्राणी के बीच अटूट प्रेम की कहानी का गवाह बना हुआ है इस कहानी को सुनकर प्रत्यक्ष रूप से देखने आज पास ही नहीं बलकि दूसरे जिलों से भी लोग आ रहा है भालू के मानव प्रेम का यह क्रम पिछले कई वर्सों से चल रहा है जिसकी चर्चा 2-3 साल से खूब हो रही है जिले के अंतिम छोर पर 36 गड़ के जनकपूर क रहने वाले भालू का ऐसा प्रेम है कि वह हर दिन बाबा के आश्रम में पहुँचते हैं और जब तक बाबा उन्हें कुछ खिला नहीं देते भालू वहीं चहल कदमी करते रहते हैं इनकी संच्छा 3 बताई जा रही है बाबा के मुताविक यह भालू उनको वहां उनके पर देकर बुलाते हैं जहां कहीं भी आसपास होते हैं उनकी एक आवाज पर दोड़े चड़े आते हैं जिन जंगडी भालू का नाम सुनकर इनसान काप जाता है वह उससे दूर भागने रगता है वहीं भालू बाबा रामदास की एक आवाज पर दोड़े चले आते हैं बाब बाबा रामदास कहते हैं कि वे इस जंगल में कुटिया बना कर पिछने साथ साल से रह रहे हैं। बाबा और भालों की बीच का ये रिस्ता मनुष्य के लिए सीख है। कारेक्रमों को यादगार बनाएं शहर के मद्ध वातानुकूलित राजवाटी का मेरज कार्डन के साथ। हमारा पता है राजवाटी का मेरज कार्डन, नैशनल हाइवे, जूला मोर, भुंदहा, रीवा अधिक चानकारी के लिए संपत करें। 98270-04251 झाल झाल